Hi guys, I hope you are doing great. हम लोग बात करें हमारे Daily Current Affairs सेशन की, जो सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है हमारे दोनों चैनल्स पिनेकल और Frontier IAS पर। आज की तारीख है 24 अगस्त 2022। दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स Frontier IAS और S S C G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि सत्तरवां प्रवासी भारतीय दिवस जनवरी 2023 में किस शहर में आयोजित किया जाएगा? इसका करेक्ट आंसर था इंदौर। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि पैरालंपिक चैंपियन योगेश कथुनिया किस खेल से जुड़े हैं? इसका करेक्ट आंसर था डिस्कस थ्रो। स्टार्ट करेंगे, फर्स्ट क्वेश्चन है 29 अगस्त 2022 को आर्टेमिस वन रॉकेट को लॉन्च किया जाना है। इसका करेक्ट आंसर है नासा। डिटेल्स देख लो। तो नासा अपने अंतरिक्ष यात्रियों को फिर से चंद्रमा पर भेजने की पूरी तैयारी में है और वर्तमान में अपने आर्टेमिस वन रॉकेट पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, जिसे 29 अगस्त 2022 को लॉन्च किया जाना है। आर्टेमिस कार्यक्रम एक अंतर्राष्ट्रीय मानव अंतरिक्ष उड़ान कार्यक्रम है जो अमेरिकी सरकार द्वारा वित्त पोषित है और इसे मुख्य रूप से नासा कैरी आउट कर रहा है। कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य 2024 तक चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुवीय क्षेत्र में एक मानव युक्त मिशन शुरू करना है। कार्यक्रम में अन्य अंतर्राष्ट्रीय भागीदार हैं जाक्सा यानी Japan aerospace exploration agency, Italian space agency, UK space agency, UAE space agency, ब्राजीलियाई space agency, Australian space agency, state space agency of Ukraine, Canadian space agency और यूरोपियन स्पेस एजेंसी। कार्यक्रम को तीन भागों में लागू किया जाना है। वे है आर्टेमिस वन, आर्टेमिस टू और आर्टेमिस थ्री और अनुमानित लागत 35 बिलियन अमेरिकी डॉलर है। नेक्स्ट देखो, हाल ही में भारत की पहली AC double decker electric bus का शुभारंभ किसने किया है, जिसका नाम स्विच ई आई वी ट्वेंटी टू है? करेक्ट आंसर है नितिन गडकरी। डिटेल्स देख लो। तो केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री श्री नितिन गडकरी ने हाल ही में मुंबई में अशोक लेलैंड द्वारा विकसित भारत की पहली AC double decker electric bus Switch E I V twenty two का शुभारंभ किया। बस केवल 45 मिनट चार्ज के साथ 100 किलोमीटर की दूरी हासिल कर सकती है, जबकि एक पूर्ण चार्ज में 80 मिनट लगते हैं और इसमें निकल, मैंगनीज और कोबाल्ट यानी एनएमसी बैटरी होती है, जो 8 साल की वारंटी के साथ आती है। Switch E I V twenty two single decker bus की तुलना में लगभग दोगुनी यात्रियों को ले जा सकता है, जिसमें कर्ब वेट यानी यात्रियों के बिना में सिर्फ 18% की वृद्धि होती है।
अशोक लेलैंड की योजना दिसंबर से शुरू होने वाले Brihan Mumbai electric supply and transport को 200 वातानुकूलित इकाइयां देने की है। यहाँ तस्वीर में देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, चंडीगढ़ अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का नया नाम किस भारतीय क्रांतिकारी के नाम पर रखा गया है? करेक्ट आंसर है भगत सिंह। डिटेल्स देख लो। तो हाल ही में पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान और हरियाणा के डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला ने सामूहिक रूप से चंडीगढ़ अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का नाम शहीद भगत सिंह के नाम पर रखने का फैसला किया। इससे पहले पंजाब विधानसभा ने हवाई अड्डे का नाम शहीद आजम सरदार भगत सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे मोहाली रखने का प्रस्ताव पारित किया था, लेकिन मोहाली के नाम पर हरियाणा ने इस पर आपत्ति जताई थी। बाद में हरियाणा विधानसभा ने टर्मिनल का नाम बदलने पर एक प्रस्ताव पारित किया, लेकिन चंडीगढ़ के उपयोग के साथ। नेक्स्ट देखो, हाल ही में किस देश ने गे सेक्स पर प्रतिबंध को समाप्त करने का निर्णय लिया है? करेक्ट आंसर है सिंगापुर। डिटेल्स देख लो। तो सिंगापुर के प्रधानमंत्री ली सिन लुंग ने हाल ही में घोषणा की कि वह विवाह की परिभाषा की रक्षा करने वाले औपनिवेशिक युग के कानून को खत्म करके पुरुषों के बीच समान लिंग यानी समलैंगिक सेक्स को अपराध से मुक्त करेगा। इससे पहले सिंगापुर की धारा 377 ए के तहत पुरुषों के साथ यौन संबंध बनाने वाले पुरुषों को दो साल तक की जेल हो सकती थी। सिंगापुर में एलजीबीटी कार्यकर्ताओं ने इस कदम को मानवता की जीत यानी विन फॉर ह्यूमैनिटी बताया है। नेक्स्ट देखो, पश्चिमी घाट के किस शिखर पर बैंड टोड गेको की एक नई प्रजाति की खोज की गई है? करेक्ट आंसर है अगस्त्यमलाई। डिटेल्स देख लो। तो शोधकर्ताओं के एक समूह ने हाल ही में पश्चिमी घाट के अगस्त्यमलाई पहाड़ियों से बैंड टोड गेको की एक नई प्रजाति की खोज की है। इस नए गेको का नाम जाने माने मैलोकोलॉजिस्ट एन ए अरविंद के नाम पर अरविंद का ग्राउंड गीको दिया गया है। नई प्रजातियों का वर्णन रूपात्मक और आणविक डीएनए डेटा में इसकी विशेषता के आधार पर किया गया है। इसका साइंटिफिक नाम है साइटोडेक्टिलिस अरविंदी। छिपकलियों के बीच गेकॉक्स अद्वितीय यानी यूनिक है। वे अपने सामाजिक अंतक्रियाओं के लिए चहकने और क्लिक करने की ध्वनियों का उपयोग करते हैं। धमकी या भयभीत होने पर वे फुफकारने लगते हैं। यह उन्हें तस्वीर में देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, Rajiv Gandhi centre for advance technology R CAT का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? करेक्ट आंसर है राजस्थान। डिटेल्स देख लो। तो तकनीकी स्नातकों को अधिक रोजगार परक बनाने के उद्देश्य से राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने हाल ही में जयपुर में Rajiv Gandhi centre for advance technologies का उद्घाटन किया। केंद्रीय वैश्विक स्तर पर तकनीकी दिग्गजों के सहयोग से BE, BTech, BCA, MCA, MBA, MSc IT के स्नातकों के लिए एक सप्ताह से छह महीने की अवधि के आधुनिक तकनीकों से संबंधित प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित करेगा और सफल उम्मीदवारों को विश्व स्तरीय प्रमाण पत्र भी जारी किए जाएंगे।
इस केंद्र के माध्यम से राज्य के युवाओं को artificial intelligence, cloud computing, cyber सुरक्षा, रोबोटिक्स, मशीन लर्निंग और डेटा एनालिटिक्स के क्षेत्र में विशेषज्ञों द्वारा उन्नत और उभरती हुई तकनीक सीखने का अवसर मिलेगा। नेक्स्ट देखो, विदेश मंत्री एस जयशंकर ने किस देश में महात्मा गांधी जी की प्रतिमा का अनावरण किया? करेक्ट आंसर है पराग्वे। डिटेल्स देख लो। तो विदेश मंत्री एस जयशंकर ने दक्षिण अमेरिका की अपनी पहली आधिकारिक यात्रा के दौरान पराग्वे में महात्मा गांधी जी की एक प्रतिमा का अनावरण किया। उन्होंने शहर के मुख्य तट पर महात्मा गांधी जी की प्रतिमा लगाने के असुनसियन नगर पालिका के फैसले की भी प्रशंसा की। विदेश मंत्री एस जयशंकर 22 से 27 अगस्त तक ब्राजील, पराग्वे और अर्जेंटीना की आधिकारिक यात्रा पर हैं। इसके साथ ही विदेश मंत्री ने नए खुले भारतीय दूतावास के परिसर का उद्घाटन किया, जिसने पराग्वे में जनवरी 2022 में काम करना शुरू किया। नेक्स्ट देखो, दास व्यापार और उसके उन्मूलन के स्मरण के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस प्रतिवर्ष किस तारीख को मनाया जाता है? इसका करेक्ट आंसर है 23 अगस्त। डिटेल्स देख लो। तो दास व्यापार और उसके उन्मूलन के स्मरण के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस हर साल 23 अगस्त को ट्रांस अटलांटिक दास व्यापार के लाखों पीड़ितों को याद करने के उद्देश्य से मनाया जाता है। यूनेस्को द्वारा नामित इस दिन को पहली बार 23 अगस्त 1998 को मनाया गया था। इस दिन 1791 में सेंटो डोमिंगो ने घटनाओं की एक श्रृंखला को गति में एक विद्रोह की स्थापना देखी, जिसने ट्रांस अटलांटिक दास व्यापार के उन्मूलन के रास्ते खोले। नेक्स्ट देखो, हाल ही में अब्दुल गफार नाडियावाला का निधन हो गया। वह एक प्रसिद्ध डैश थे। करेक्ट आंसर है फ़िल्म निर्माता। डिटेल्स देख लो। तो वयोवृद्ध फ़िल्म निर्माता अब्दुल गफार नाडियावाला का हृदय गति रुकने से निधन हो गया। वह 91 वर्ष के थे। उन्होंने 1953 में अपनी फ़िल्म निर्माण और मीडिया मनोरंजन कंपनी शुरू की। उन्होंने 1965 की फ़िल्म महाभारत और 2000 के दशक में हिट कॉमेडी जैसे हेरा फेरी और वेलकम सहित 50 से अधिक हिंदी फ़िल्मों का समर्थन किया है। लास्ट क्वेश्चन देख लो आज के सेशन के लिए। 3.5 किलोमीटर लंबी मालगाड़ी का नाम क्या है, जिसका हाल ही में परीक्षण किया गया था? करेक्ट आंसर है सुपर वासुकी। डिटेल्स देख लो। तो भारतीय रेलवे ने हाल ही में सुपर वासुकी नाम से 3.5 किलोमीटर लंबी मालगाड़ी का परीक्षण किया। यह रेलवे द्वारा चलाई जाने वाली अब तक की सबसे लंबी और सबसे भारी मालगाड़ी है। इसके पास छत्तीसगढ़ में कोरबा और नागपुर में राजनांदगांव के बीच सत्ताईस हज़ार टन से अधिक कोयला ले जाने वाले वेगन हैं। क्विकली बात कर लेते हैं आज के सेशन की समरी की।
तो 29 अगस्त 2022 को नासा का आर्टेमिस वन रॉकेट लॉन्च होने के लिए तैयार है। नितिन गडकरी ने इंडिया की पहली AC double decker electric bus Switch EIV 22 का शुभारंभ किया। चंडीगढ़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट का नया नाम शहीद भगत सिंह के नाम पर रखा जाएगा। सिंगापुर ने गे सेक्स के बैन पर एंड करने का डिसाइड किया है। बेंट टोड गेको की न्यू स्पीशीज अगस्त्यमलाई हिल्स में पाई गई हैं। Rajiv Gandhi centre for advance technologies का उद्घाटन राजस्थान में किया गया। एस जयशंकर ने महात्मा गांधी जी के स्टैचू को पराग्वे में अनवील किया। International day for the remembrance of the slave trade and its abolition 23 August को मनाया जाता है। अब्दुल गफार नाडियावाला का निधन हो गया, वे एक फ़िल्म मेकर थे और 3.5 kilometre long freight train super Vasuki का परीक्षण किया गया। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, India's economy from Nehru to Modi a brief history नामक पुस्तक किसने लिखी है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, Bill and Melinda Gates Foundation के न्यासी बोर्ड में किस भारतीय को नियुक्त किया गया है? दोनों क्वेश्चंस हमारे प्रीवियस सेशन से हैं, इन केस आंसर नहीं आएगा तो उनको चेक कर लेना। दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much. I will see in my next session.